Hello and welcome to GS vaarta. GS vaarta में आज का टॉपिक है coral reefs. आइए जानते हैं coral reefs क्या होती हैं, किस तरीके से ये बनती हैं, क्यों बनती हैं, ठीक है, और कब बनती हैं, ठीक है, क्या क्या इनके लिए बेस्ट कंडीशन है coral reefs के बनने के लिए, जानते हैं इनको डिटेल्स में। कोरल क्या लिखा हुआ है, देखिए, कोरल इज एन इकोसिस्टम। क्या है, एक तरीके का इकोसिस्टम है, और इ-, इस इकोसिस्टम में क्या है, is a colony of calcareous organism. Calcareous organism वो होते हैं जो कैल्शियम सेक्रीट करते हैं, ठीक है। ये ऐसे, ऐसा इकोसिस्टम है जो कि किससे बना हुआ है, calcecarious organism से बना हुआ है, ठीक है, calcecarious organism से बना हुआ है जो क्या करते हैं, कैल्शियम सेक्रेट करते हैं, ठीक है। इस तरीके के जो calcecarious ऑर्गेनिजम्स होंगे उनका पूरा एक इकोसिस्टम है, इस तरीके से पूरा एक इकोसिस्टम है, ठीक है, ऐसे ऑर्गेनिजम्स का। अब देखिएगा आगे लिखा हुआ है, ये जो अपने कोरल्स हैं ये शैलो वाटर्स में होते हैं, ठीक है, ज़्यादा गहरे पानी में नहीं होंगे, ठीक है, हल्का गहरा होगा पानी, ठीक है। अलॉन्ग विद microscopic algae, किसके साथ रहते हैं, microscopic algae के साथ रहते हैं, जिसको हमने नाम दिया है zooxanthalae. क्या है, zooxanthalae है, microscopic algae है, इनके साथ रहते हैं ये, ठीक है, जिनके साथ क्या है, इनका symbiotic relationship है। क्या है, symbiotic relationship है। ये जो calcium secreting organisms हैं, ये जो ऑर्गेनिजम्स हैं ये किसके साथ हैं, कहा इसमें कहा एक एल्गी है, ठीक है, एक microscopic algae है, इसके साथ इसका, इस ऑर्गेनिज्म का, ठीक है, जो कैल्शियम सेक्रेट कर रहा है इसका, और जो एल्गी है, इन दोनों के बीच में क्या है, symbiotic relationship है। क्या है, symbiotic relationship है। अब सिम्बायोटिक रिलेशनशिप्स को समझिए क्या होता है। symbiotic relationship ऐसा रिलेशनशिप है जिसमें कि दोनों पार्टनर, ठीक है, दोनों पार्टनर को कुछ ना कुछ देना पड़ेगा, ठीक है, ऐसा नहीं होगा कि वन साइडेड अफेयर होगा ये, ठीक है, दोनों साइड से क्या है, कुछ ना कुछ, अम, गिव एंड टेक होगा। अब देखिए कौन क्या देगा ये देखिएगा। अब देखिए एक है हमारे पास calcium secreting organism है और एक हमारे पास क्या है, एल्गी है। अब देखिए एल्गी का क्या काम है यहाँ पर, ठीक है, पहले इसको पढ़-, थर्ड पॉइंट पढ़ लेते हैं। Algae has a photosynthetic ability, ठीक है, एल्गी के पास क्या फोटोसिंथेटिक एबिलिटी है, तो जो फोटोसिंथेसिस करता है, जो प्रोसेस, जो भी, अम, प्लांट है या एल्गी है, तो वो क्या करता है, फूड प्रिपेयर कर लेता है अपने लिए, ठीक है। तो वो फूड प्रिपेयर जब कर ले, एल्गी क्या करेगा, फोटोसिंथेसिस की हेल्प से क्या करेगा, फूड प्रिपेयर कर लेगा, और ये फूड किसको जाएगा, ये फूड चले जाएगा इसको, ठीक है, ये calcium secreting organisms के, के पास। अब देखिए इसने तो दे दिया, इसने अपना काम कर दिया एल्गी ने, लेकिन यहाँ भी तो कोई काम करेगा, ये भी तो अपना काम करेगा calcecarious organism. ये क्या करेगा, ये इसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगा, ये इसको क्या करेगा, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगा, ठीक है। अब देखिए प्रोटेक्शन कैसे प्रोवाइड करेगा, ये कैल्शियम सिक्रेटिंग है ना, तो इसके जो सरफेस होता है ना हार्ड होता है काफ़ी, ठीक है, तो एक क्या कर देता है, एल्गी को क्या कहता है, प्रोटेक्टिंग सरफेस दे देता है। आगे बात समझ में आपको क्या कर रहा है, तो दोनों का काम देखिए, एक, एक उसको प्रोटेक्शन दे रहा है, दूसरा, अ, क्या काम कर रहा है, उसके लिए फूड बना दे रहा है। तो यहाँ क्या हो रहा है, दोनों कुछ ना कुछ एक दूसरे को दे रहे हैं। That kind of relationship is called symbiotic relationship, ठीक है, क्लियर हो चुका होगा आपको, ठीक। चलते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड पे। देखिए ये आपको ये देखेंगे, ये है आपने कोरल, ठीक है, ये आपने देखे होंगे अगर, अम, ठीक है, आपको मौका अगर वन टू वन मौका नहीं भी मिला हो तो आपने कहीं ना कहीं आपको ये कहीं इमेज में देखा होगा इस तरीके से जो भी दिखता है ना, ये आपको कोरल्स हैं ये, ठीक है। ये है आपने, अम, इनके जो बेस रहता है वो क्या रहता है, कोरल्स का रहता है, और ऊपर से आपको zooxanthelae क्या करती हैं, इसके ऊपर रहती हैं, ठीक है। क्लियर है आपको, ये इमेज में देख चुके हैं आप। नेक्स्ट चलते हैं अपनी स्लाइड पे। देखिए अब जानते हैं कि कोरल, ठीक है, coral reef, ठीक है, coral reefs है उसके बनने के लिए क्या कंडीशन जो है वो बेस्ट होनी चाहिए, ठीक है, कैसी कंडीशन चाहिए उसके लिए। उसके लिए क्या कंडीशन है, उसके लिए कंडीशन है कि 20 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर, ठीक है, इससे नीचे टेम्परेचर नहीं चाहिए, 20 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर से नीचे नहीं चाहिए। क्यों नहीं चाहिए देखिए, ठीक है, इसी अब देखिए 20 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर चाहिए तो इसका मीनिंग ये होगा कि ये ना इसका हमने distribution लिमिट कर दिया, कहाँ, ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल इलाकों पे, ठीक है। ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल इलाके ही हैं, वहाँ पर आपको 20 डिग्री सेल्सियस तक का टेम्परेचर मिल जाएगा। उसके बाद अगर आप ऊपर जाएंगे, ठीक है, टेम्परेट जोन में जाएंगे तो वहाँ आप टेम्परेट जाएंगे या polar zone, polar, higher areas में जाएंगे, ठीक है, हायर लैटिट्यूड्स में जाएंगे। ये आपका अगर इक्वेटर है तो ये हायर लैटिट्यूड्स में अगर जाएंगे, इधर भी और इधर भी हायर लैटिट्यूड्स में, तो आपको क्या मिलेगा, वहाँ कोल्डर वाटर मिलेगा, ठीक है। तो colder water is not suitable for reef building, corals के लिए सूटेबल नहीं है, ठीक है। तो कहाँ मिलेंगे आपको, ट्रॉपिकल एंड सब ट्रॉपिकल जोन्स में मिलेंगे। अभी आपको we will show you in in the map also, ठीक है, कि कहाँ आपका tropical and sub tropical zone आपको मिल रहे हैं, ठीक है। इसीलिए क्या है कि they will not flourish where there is a cold current, ठीक है। जहाँ कोल्ड करंट होगी तो वहाँ पर आपको ये नहीं मिलेंगे। कोल्ड, अभी तो बोला ना 20 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर ज़्यादा चाहिए, इससे नीचे होगा तो नहीं मिलेंगे। तो कोल्ड करंट का जो टेम्परेचर है वो 20 डिग्री सेल्सियस से नीचे है। अब देखिए आप पूछेंगे कोल्ड करंट क्या होती है, तो कोल्ड करंट के लिए देखिए हमारा एक सेपरेट लेक्चर है ओशन करंट, ओशन करंट का, वो आप ज्योग्राफी की प्लेलिस्ट उठा के देखिएगा, वहाँ मिल जाएगा आपको। वहाँ पर डिटेल में बताया गया है वार्म करंट और कोल्ड करंट क्या होती है। अभी जान लीजिए कोल्ड करंट ऐसी करंट है जो क्या है, ठंडी होती है, ठीक है। तो ठंडा अपना चाहिए नहीं है आपको coral reef के लिए, 20 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे कि ये क्या है, coral reef जो होती हैं वो एबसेंट होती हैं western coast of the continent, ठीक है। जैसे सपोज मान लीजिए कोई ये एक कॉन्टिनेंट है, ठीक है, तो उसके वेस्टर्न कोस्ट पे क्या होता है, वेस्टर्न कोस्ट पे ये एबसेंट रहती हैं। ये, ये वेस्टर्न कोस्ट है ना इसकी, ये कोई कॉन्टिनेंट रहा तो इसका जो वेस्टर्न कोस्ट है वहाँ पर एबसेंट रहती है। क्यों एबसेंट रहती है? क्योंकि सारी जो, जो अपनी कोल्ड करंट है ना, वो कोल्ड करंट का इस, इस एरिया पे जो वेस्टर्न कोस्ट पर कोल्ड करंट आती है, ठीक है, ठीक है। बस इतना जान लीजिए, कोल्ड करंट जो होती है वेस्टर्न कोस्ट पर आती है। ये डिटेल आपको कभी और बताएंगे, ठीक है। ये ओशन करंट में, करंट में कहीं मेंशन भी किया है मैंने, आप लेक्चर देखिएगा ओशन करंट वाला, ठीक है, तो आपको क्लियर हो जाएगा कि ये क्या बता रहे हैं हमें, हम बताना चाह रहे हैं। अभी समझ लीजिए इतना जितना बताया जा रहा है। नेक्स्ट है अपना पॉइंट कि इसके लिए जो डेप्थ है वो क्या 180 फीट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अब ऐसा क्यों कहा जा रहा है? ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि अगर 180 फीट से ज़्यादा की डेप्थ होगी तो वहाँ पर फोटोसिंथेटिक क्या होगा, सनलाइट क्या होंगी, अच्छे से नहीं पहुँच पाएंगे, तो फोटोसिंथेटिक प्रोसेस जो है वो नहीं हो पाएगी, ठीक है। फूड नहीं बन पाएगा अपने zooxanthelae का, फूड नहीं बन पाएगा तो symbiotic relationship जो होगा कंप्लीट नहीं हो पाएगा। नेक्स्ट चलते हैं, देखिए क्या है कि वाटर जो है वो सॉल्टिस होना चाहिए, थोड़ा बहुत सॉल्ट होना चाहिए उसमें, और फ्री फ्रॉम सेडिमेंट होना चाहिए, सेडिमेंट नहीं होना चाहिए उसमें, ठीक है। इसीलिए जो कोरल कोरल जो होते हैं सर्वाइव करती हैं best in moving ocean water, जहाँ पर मूविंग ओशन वाटर होगा वहाँ पर अपनी कोरल्स जो होती हैं वो सर्वाइव करती हैं, ठीक है। इसलिए जहाँ पर सिल्टी कोस्ट होंगे, ठीक है, जहाँ पर मलबा ज़्यादा आया होगा ना वहाँ पर ये नहीं मिलेंगे आपको, muddy mouth of the stream, ठीक है, जहाँ मड है, ठीक है, मिट्टी वगैरह ज़्यादा होगी वहाँ पर आपको कोरल सर्वाइव होती हुई नहीं दिखाई देंगी, आपको ये उस इलाके में दिखाई देंगी जहाँ पर मूविंग ओशन वाटर होगा वहाँ पर। तीन पॉइंट आपको बता दें, ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस से नीचे का टेम्परेचर नहीं होना चाहिए, वन एटी फीट से ज़्यादा की डेप्थ नहीं होनी चाहिए, और वाटर जो होना चाहिए सॉल्टिस और फ्री फ्रॉम सेडिमेंट होना चाहिए। नेक्स्ट चलते हैं अपना, देखिए ये है अपना, देखिए ये अभी बताया गया था आपको कि ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल जोन में आपको क्या मिलते हैं, ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल जोन में आपको क्या मिल रहे हैं, ये आपको यहाँ ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल जोन में, ठीक है, ये आपका क्या है, ये ट्रॉपिकल इलाका है इधर ही आसपास, ठीक है, ये वाला इलाका। तो यहाँ आपका क्या लिमिट हो गया है कोरल, कोरल जो है, ठीक है। यहाँ भी देख लीजिए आप, मेजॉरिटी आपको कोरल ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल इलाके में मिलेगी, ऊपर टेम्परेट और इधर कहीं थोड़ा कम, बहुत कम मिलेंगी, ठीक है। ये रहा distribution इसका। नाउ ठीक है, types of coral reef. Coral reef क्या है, देखिए तीन टाइप के coral reef हैं, जिसमें देखिए सबसे पहला है fringing reef, then barrier reef and atolls, ठीक है। डिटेल में जान लेते हैं इनको क्या है ये। उसके बाद देखिए fringing reef क्या है, देखिए fringing reef है, fringing reef is a coral line, coral line platform, ठीक है, कोरल लाइन प्लेटफॉर्म है। कहाँ होता है देखिए, क्लोज टू द शोर, ठीक है, extending outward from the main land, ठीक है। सपोज मान लीजिए ये अपना अगर कॉन्टिनेंट रहा तो उसके शोर पे मिलेंगे आपको, ये कहाँ मिलेंगे, शोर पे मिलेंगे। हो सकता है शोर पे मिले, हो सकता है कि तो शोर से थोड़ा सा आगे मिले और बीच में आपको क्या हो, शैलो lagoon हो कोई, या तो बिल्कुल चिपकी हुई मिलेगी, या हो सकता है कि यहाँ मिल जाए आपको, बीच में क्या हो गैप हो सकता है, गैप किससे फिल होगा, शैलो lagoon से। lagoon क्या होती है, लेक्स होती हैं, ठीक है, lagoon क्या है, लेक्स हैं। आइए मैप जरा इसको पिक्चर में देख लेते हैं किस तरीके से। ये देखिए, ये अपना यहाँ अपना आइलैंड है ये, ठीक है, अपना आइलैंड ये रहा, और आप देखिएगा यहाँ आपको मिल जाएगी ये कोरल्स मिल गई हैं, ठीक है, रीफ बन गई हैं यहाँ पर, बीच में आपको थोड़ा पानी भी दिख रहा है आपको, लेकिन क्या है ऑलमोस्ट आप देख रहे हैं कि बिल्कुल शोर से लगी हुई है। ये आपकी क्या fringing reef है। यहाँ देखिएगा ये है अपना आइलैंड है इधर पे, ये तो आइलैंड से लगती हुई क्या आपकी बन रही है, ये आपकी ये रीफ है, ठीक है, बिल्कुल चिपकी हुई है बिल्कुल, ठीक है। ये नेक्स्ट है अपने पास barrier reef, ठीक है। barrier reef क्या है देखिए, barrier reef भी देखिए, barrier reef भी देखिए, barrier reef क्या है देखिए, is separated separated from the coast by a much wider deeper channel और lagoon, this reef is partially submerged. अब यहाँ क्या होता है देखिए, ये अपना जो आइलैंड था और जो अपना रीफ थी, इसके बीच में क्या ना एक वाइडर चैनल है, क्या है वाइडर चैनल, lagoon जो थी ना वो अब यहाँ बड़ी हो गई हो, ठीक है, वाइडर चैनल, ठीक है, पानी का जो ये चैनल है ना ये बड़ा होगा, काफ़ी वाइड होगा। वहाँ क्या था फ्री fringing reef में, वहाँ थोड़ा सा नैरो था वो, ठीक है, यहाँ वाइडर है। आगे बात समझ में आपको। अब देखिएगा कहीं कहीं पे देखिए barrier reef है नैरो गैप्स, इस बीच बीच में क्या रहता है, यहाँ पर गैप भी रहते हैं कुछ, इसमें से क्या गैप होंगे, इस गैप से क्या होगा कि जो फ्रेश ओशन वाटर होगा ना यहाँ एंटर कर जाएगा, ठीक है, ऐसे करके फ्रेश वाटर जो एंटर कर जाएगा, ठीक है, बीच बीच में क्या है गैप्स होते हैं इसमें। अब देखिएगा ठीक, अच्छा, उसके बाद देखिए जो बेस्ट नोन barrier reef है उसका नाम देखिए great barrier reef of the coast of Queensland Australia. Australia की कोस्ट पे आपको great barrier reef दिखेगी, बेस्ट कहा जाता है इसको, ठीक है, दुनिया के barrier reefs में सबसे बेस्ट barrier reef है। देखिएगा, ये देखिएगा बैरियर, देखिए मैंने कहा था ना वाइडर चैनल है बीच में, देखिए थोड़ा चैनल जो है वाइड रहता है ये वाला, ये ये रीफ रही है हमारी, और ये क्या है बीच में वाइडर चैनल है इस तरह। ये रहा अपना आइलैंड कहीं इधर होगा, एक भी और भी है, तो ये क्या है अपनी ये रीफ बन, ये रीफ बन गई है इधर पे, ठीक है, बीच में क्या है वाइडर चैनल है वाटर का ये, ठीक है, सेपरेट करते हुए इसको ये वाला चैनल जो है थोड़ा वाइड है। इधर कहीं कॉन्टिनेंट रहा होगा हमारा, इधर पे कहीं कॉन्टिनेंट मतलब अपना आइलैंड वाला पार्ट रहा होगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास एटोल्स। एटोल्स क्या है, देखिए एटोल्स भी एक तरीके क्या थे, इससे पहले वो barrier reef ही थे, लेकिन barrier reef ये एक तरीके की ऐसी barrier reef है जो क्या है सर्कुलर शेप की है। क्या है, सर्कुलर शेप की। ये अपना आइलैंड होगा सपोज, यहाँ पर अपना वाटर हो जाएगा, ये अपना वाटर, ठीक है, ये वाटर बॉडी होगी, और अब जो है आपकी यहाँ बाहर से क्या बन जाएगी, ये बाहर से आपका बन जाएगा, ये रीफ बन जाएगी आपकी, ठीक है। अभी आपको पिक्चर में भी दिखाते हैं, ठीक है, बस इतना जान लीजिए सर्कुलर शेप की होती है, shallow lagoons without any land in the centre, ठीक है। ये अपना आइलैंड होगा और बीच में क्या होगा, वाटर बॉडी या कोई भी वाटर बॉडी होगी, और यहाँ रीफ हो जाएगी आगे, ठीक है। एटोल्स सर्कुलर शेप के होते हैं। ये रहा देखिए, ये, ये, ये आपका सर्कुलर शेप में ये, ठीक है, ये सर्कुलर शेप में आपकी क्या है एटोल्स रही हैं, ठीक है। क्लियर हो गया आपको coral reefs जो है कैसे कैसे बन रही है, कहाँ कहाँ इसका distribution है, कैसे बन रही है, क्यों बन रही है, ठीक, कितने टाइप्स की हैं, ठीक है। यहाँ पर हमारी coral reef जो है कंप्लीट हो जाती हैं, ठीक है। Now for the G S VAARTA- GS vaarta viewers, if you are liking our content please like share and subscribe, ठीक है। And also you can comment your feedback also. Thank you so much.